नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है Shivay Astrologer में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि गुरु का जो राशि परिवर्तन हुआ था उसमें गुरु ने प्रवेश किया था धनु राशि के अंदर मूला नक्षत्र में, और मूला जो नक्षत्र है इसका मालिक जो है वो केतु है। और अब जो है यानी कि 4 जनवरी 2020 को, तो उसमें जो गुरु हैं वो राशि परिवर्तन तो नहीं करेंगे लेकिन नक्षत्र परिवर्तन करेंगे। तो गुरु जो है यहाँ पे शुक्र के नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में आएंगे। एक जो नक्षत्र है वो 13 डिग्री और 20 मिनट का होता है, यानी कि आपके सामने जैसे यहाँ पे गुरु जो है वो 13 डिग्री और 24 मिनट के होंगे तो वो शुक्र के नक्षत्र में आ जाएंगे। शुक्र का नक्षत्र जो है वो व्यापारिक नक्षत्र है। हमने जब पहले वो वीडियो बनाया था, जब गुरु का जो राशि परिवर्तन हुआ था, तो हमने उसमें विशेष तौर पे बताया था कि गुरु जो है मूला नक्षत्र में जा रहा है। मूला जो नक्षत्र है वो है आपके जड़ों का गुच्छा, तो गुरुदेव वृद्धि का कारक है। गुरु वहां पे फंस जाता है तो रिजल्ट को दे नहीं पाता है। तो हमने कहा था कि व्यापारिक यानी कि विश्व स्तर पे मंदी का दौर देखने को मिलेगा, तो वो आपके सबके सामने है। बहुत सारी चीज़ों के दाम बढ़े, काम धंधों में बहुत मंदी आई, व्यापारिक चीज़ें जो हैं वो घट गई। तो इस तरह से कई सारी व्यापारिक मंदियां आपको देखने को मिली। इसका कारण था कि गुरु का जो मूला नक्षत्र, और अब जो है 4 जनवरी 2020 से गुरु जो है वो शुक्र के नक्षत्र में चले जाएंगे। शुक्र वैसे तो देवताओं के नहीं दानवों के गुरु है, और गुरु जो है वो देवताओं के गुरु है। दोनों की आपसरी में इतनी अच्छी मित्रता नहीं है, लेकिन फिर भी गुरु वृद्धि का कारक है और शुक्र जो है वो व्यापारिक इकाइयों को वृद्धि का कारक बना बताता है। तो इसलिए आप ये कह सकते हैं कि शुक्र का नक्षत्र जो पूर्वाषाढ़ा है उसमें गुरु का आना एक तरह से राजयोग के बराबर है। यहाँ पे गुरु जो है वो बहुत ही अच्छे परिणाम देगा। आप यहाँ पे ये कह सकते हो कि अब आपके लाभ के योग बन गए, यानी कि जो व्यापारिक सुस्ती थी, विश्व स्तर पे जो मंदी का जो माहौल था, अब वो खत्म हो जाएगा जनवरी में। और आप ये मानिए कि सब चीज़ों में लाभ के योग बनने शुरू हो जाएंगे, लोगों को जल्दी जल्दी कुछ ना कुछ लाभ मिलना शुरू हो जाएगा और व्यापार जो है वो जल्दी से तेजी में आएंगे। तो ये यहाँ पे योग बनते हैं। अब इनसे किन किन लोगों को फायदा होगा, किन लोगों को नहीं होगा, उन सब के ऊपर हम चर्चा करते हैं लग्नों के हिसाब से। सबसे पहले आप मेरा ये जो YouTube चैनल है इसको सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाला जो वीडियो है वो मिलता रहे। अब देखिए कि गुरु जो है वो वृद्धि का कारक है। कालपुरुष की जन्म कुंडली में गुरु जो है वो धनु राशि में गोचर कर रहा है और अभी 24 जनवरी को शनि देवता जो हैं वो आपके मकर राशि में गोचर करेंगे। यानी कि कालपुरुष की जो जन्म कुंडली है वो गोचर के ऊपर अप्लाई की जाती है। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो भाग्येश है वो भाग्य भाव में आ गया और जो दशमेश यानी कर्म का मालिक है वो कर्म में आ गया। तो यानी कि आप ये कह सकते हो कि विश्व स्तर पे सभी लोगों के कर्म में लाभ होना शुरू हो जाएगा प्रत्येक व्यक्ति के, क्योंकि ये इस तरह के योग बन रहे हैं। अब विभिन्न लग्नों के ऊपर हम बात करते हैं। देखिए, अगर आपकी जन्म कुंडली मेष लगन की है, मैं इसे मेष लगन की जन्म कुंडली बना देता हूँ। तो अब आपके सामने ये मेष लगन की जन्म कुंडली बनी है। अब गुरु देवता इसमें यहाँ पे भाग्य भाव में गोचर करेंगे तो जो भी आ, काम धंधे के जो संकेत हैं वो अच्छे होने शुरू हो जाएंगे। विवाह से संबंधित संकेत अच्छे हो, क्योंकि शुक्र के नक्षत्र में है और शुक्र जो है वो मेष लगन की जन्म कुंडली में वैसे तो मार्केश है, लेकिन सेकंड भाव यानी धन भाव का मालिक है और सप्तम भाव जो है वो यानी कि धर्म पत्नी का या ये कहें कि जीवन साथी का कारक है। तो यहाँ पे विवाह के भी योग बनते हैं और सातवां घर व्यवसाय का है तो व्यवसाय के भी अच्छे योग बनने के योग बनते हैं, क्योंकि गुरु जो है वो भाग्य भाव में आ रहा है। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि मेष राशि के यानी मेष लगन के जो लोग हैं उन लोगों के लिए लाभ के योग बन रहे हैं। अब इसे हम वृषभ लगन की जन्म कुंडली बना लेते हैं। वृषभ लगन के जो जातक हैं उनके लिए गुरु का गोचर अष्टम भाव में हो रहा है, तो आठवां भाव वैसे लॉटरी का भी होता है, वैसे आठवां भाव विवाह को भी करा देता है, क्योंकि ये जो हमारे शारीरिक गुप्त अंग हैं उनसे मिलने वाला जो लाभ है या सुख है उनका दिखाता है, यानी कि कामांगों की पूर्ति है। तो विवाह के भी योग बनते हैं और ये आठवां घर वैसे शुभ नहीं माना जाता है। तो वृषभ लगन के जो जातक है उनके लिए गुरु का गोचर जो है वो होगा आपके यहाँ पे अष्टम भाव में। अष्टम भाव जो है वो रुकावटों का है, परेशानियों का है। यहाँ पे जो गुरु है स्वराशि के हो रहे हैं, गुरु वृद्धि का कारक है, लेकिन अष्टम भाव में फंस जाते हैं। और यहाँ पे शुक्र देवता जो है वो लग्नेश हैं, तो शुक्र के लग्नेश में जाने के कारण ये कह सकते हैं कि यहाँ पे हेल्थ के कुछ इश्यू आ सकते हैं, जातक को कुछ परेशानी आ सकती है, लेकिन यहाँ पे एक लाभ भी है। लाभ क्या है? अब लाभ ये है कि जातक का यहाँ पे गुरु जो है आठवें घर में जा रहा है तो आठवें घर को बढ़ाएगा, ये कामांगों की पूर्ति है। तो हम इसका दूसरा रूप ये देख सकते हैं कि विवाह के योग भी बनाता है, साथ में दहेज के अच्छे योग बन सकते हैं क्योंकि गुरु स्वराशि का है और शुक्र जो है लग्नेश है, साथ में यहाँ पे लग्नेश के नक्षत्र में गुरु है, तो ये कह सकते हो कि विवाह के योग भी बन सकते हैं वृषभ लगन के जातकों के लिए। और इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे मिथुन लगन के जातकों के लिए। तो मिथुन लगन के जो जातक है उनके लिए गुरु का जो गोचर है वो हो रहा है आपके सप्तम भाव में, यानी कि व्यवसाय के घर में, यानी कि गुरु स्व राशि का हो रहा है। हंस नाम का पंच महापुरुष योग बन रहा है, बहुत अच्छा है। शुक्र जो है वो इस जन्म कुंडली के लिए पंचमेश है और बारहवें घर के मालिक है, यानी कि खर्च के व्ययस है। तो हम ये कह सकते हैं कि पंचमेश है तो इसे व्यय भाव का दोष नहीं लगेगा। तो पंचम भाव का संबंध सप्तम भाव से होता है, तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे भी विवाह का योग बनता है। और यहाँ पे हमारे काम काज में भी हम ये कह सकते हैं कि हम हमारी जो शिक्षा है वो भी बहुत अच्छी होगी और हमें अपनी शिक्षा के द्वारा व्यवसाय में या कुछ ऐसी जो भी इकाइयाँ हैं जैसे इंजीनियरिंग है, इन सब चीज़ों में भी लाभ के योग बनेंगे।
और इसके पश्चात गुरु जो हैं वो क्या परिणाम देंगे कर्क लगन के जातकों के लिए। देखिए, पहले गुरु मूला में था और अब जो है वो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में आया है। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र शुक्र का है, पहले केतु के नक्षत्र में था, तो गुरु जो है वो केतु के परिणाम भी दे रहा था। अब जो गुरु परिणाम दे रहा है वो दे रहा है आपके शुक्र का। तो यहाँ पे रिजल्ट बदल गए हैं, इसीलिए हम नक्षत्रों का प्रयोग बहुत ज्यादा करते हैं। अब देखिए, कर्क लगन के लिए गुरु जो है वो भाग्य के मालिक हैं और भाग्य के मालिक हैं और वह अपनी स्वराशि छठे घर में गए हैं, यानी कि छठे घर रोग है, ऋण है और शत्रु है। तो यहाँ पे स्वराशि का है और भाग्य का मालिक है और इसका जो नक्षत्र स्वामी शुक्र है वो कहीं ना कहीं लाभ घर का मालिक है और चतुर्थ भाव का मालिक है, यानी कि सुख स्थान का मालिक है। तो हम ये कह सकते हैं कि गुरु जो है यहाँ पे राजयोग देंगे, क्योंकि वो छठे का ग्यारहवें से संबंध बनाएंगे और चतुर्थ से बनाएंगे तो एजुकेशन में बहुत अच्छे लाभ देंगे और खास करके जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनमें बहुत अच्छा लाभ देंगे और कहीं ना कहीं जातक को कमीशन के कारण अच्छा धन प्राप्त होगा, यानी कि जातक कहीं से भी आ, कमीशन या ब्याज पे अच्छा पैसा कमा सकता है। और जो लोग आ, सरकारी नौकरी के लिए तलाश में हैं, यानी कि गुरु अगर छठे घर में आता है तो सरकारी नौकरी के भी योग बनाता है। तो कर्क लगन के जातकों के लिए एक राजयोग जैसा समय है। और खास करके गुरु जो है वो शुक्र के नक्षत्र में जा रहा है, जिन लोगों का शुक्र भी योग कारक बैठा है जन्म कुंडलियों में, तो उनके लिए भी लाभदायक रहेगा। और वैसे भी सब लोगों के लिए गुरु का जो गोचर है वो लाभदायक है, क्योंकि गुरु जो है यहाँ पे एक राजयोग बना रहा है छठे का ग्यारहवें से, तो ये एक बहुत अच्छा संयोग होता है। यहाँ पे आपको विदेश यात्रा के भी योग मिल जाते हैं कामकाज के हिसाब से, क्योंकि गुरु नवे घर का भी मालिक है, नवा घर यात्राओं का भी है। तो ये सब लाभ है कर्क लगन के जातकों के लिए। और इसके बाद हम सिंह लगन के जातकों के लिए गुरु का गोचर देख लेते हैं। तो सिंह लगन के जो जातक हैं उनके लिए गुरु का गोचर जो है वो बड़ा ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि गुरु जो है वो पंचमेश है और गुरु जिस नक्षत्र में विराजमान है, यानी पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र जो शुक्र का है, वो शुक्र देवता इस सिंह लगन की जन्म कुंडली के लिए दसम घर के यानी कि कर्म के मालिक है। वैसे तो सूर्य और शुक्र की कोई मित्रता नहीं है, लेकिन एक अच्छे योगकारक ग्रह का मालिक है वो, यानी कि ये कह सकते हैं कि दसवां घर कर्म है, तो कर्म के बिना क्या जीवन, तो कर्म का मालिक और पराक्रम का मालिक, तो पराक्रम हर व्यक्ति की चाहत होती है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि शुक्र एक योग कारक है। तो गुरु का यहाँ पे शुक्र के नक्षत्र में जाना, ये कह सकते हो कि प्रेम संबंधों में लाभ है, खास करके हमारी जो गुणवत्ता है, हम ये कह सकते हैं कि हमारी जो हमारे जो गुण है या और हमारी जो काम करने की जो स्टाइल है या हमारा जो इंजीनियरिंग नेचर है, हम जिस भी तरह से काम करते हैं, चाहे वो एक्टिंग से जुड़ा हो या किसी भी तरह से कला से जुड़ा हो, उन सब लोगों के लिए लाभदायक, क्योंकि कर्म है। तो ये जो टैलेंट है हमारे पांचवें घर का, वो हमारा, और पराक्रम घर का जो टैलेंट है वो हमारा यहाँ पे लाभ बना देगा, कर्म बना देगा। तो हम यह कह सकते हैं कि उन लोगों के लिए लाभदायक है जो पंचम घर से कुछ ना कुछ कर्म करते हैं, जैसे आर्टिस्ट लोग हैं या फिल्म से संबंधित लोग हैं या एडवर्टाइजिंग में भी, क्योंकि तीसरे घर का भी मालिक है तो एडवर्टाइजिंग से भी संबंधित लाभ है। और आठवां घर जो है इसमें लाभ दे देता है, क्योंकि आठवां घर क्या है, इस चीज के अंदर डीप जाने और अनएक्सपेक्टेड यानी कि एक बड़ा धन लाभ। अगर कोई व्यक्ति नॉर्मल रूटीन में कार्य करता है तो उसकी नॉर्मल सैलरीज होती है, लेकिन कई बार उसे ऐसा प्रोजेक्ट मिल जाता है जो उसके ज्ञान को और गुणवत्ता को बढ़ा देता है और वो अपने ज्ञान और अपनी जो इंटेलिजेंसी है उसके द्वारा एक ऐसा कार्य कर देता है जिसके द्वारा उसे अच्छा धन लाभ हो जाता है। क्योंकि यहाँ पे बारहवें घर का भी मालिक है गुरु, तो ये जो धन लाभ है ये सिग्निफिकेट करता है गुरु, और गुरु एक अच्छे योग कारक ग्रह के नक्षत्र में आ गया क्योंकि इस जन्म कुंडली के लिए लाभदायक है। और इसके पश्चात हम बात करते हैं कन्या लगन के जातकों के लिए। कन्या लगन की कुंडली में गुरु देवता जो हैं वो चतुर्थ भाव के मालिक हैं और आपके यहाँ पे सप्तम भाव के मालिक हैं। चतुर्थ भाव हमारा सुख स्थान है जिसमें हमारी गाड़ी है, जायदाद है, घर है और इनसे जुड़े हुए कारोबार जो हैं वो भी हमें सिग्निफिकेट करते हैं। सातवां घर हमारा जो है वो जीवन साथी का है, जीवन साथी से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं उन सब का है, तो यहाँ पे वो भी लाभ मिलता है। गुरु यहाँ पे जो है केंद्र में गोचर कर रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि हंस नाम का पंच महापुरुष योग बना रहे हैं। पहले गुरु जो थे वो केतु के नक्षत्र में थे और अब जो गुरु हैं वो यहाँ पे शुक्र के नक्षत्र में पूर्वाषाढ़ा में है। तो अब गुरु जो है वो रिजल्ट अपना जो देंगे उसमें गुरु के भी यानी शुक्र के भी अंश उसमें होंगे, यानी कि एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि गुरु अपना रिजल्ट देंगे उससे पहले शुक्र का भी देंगे। अब गुरु जो है वो शुक्र के एजेंट हो गए हैं। तो यहाँ पे शुक्र जो है वो कन्या लगन की कुंडली में शुक्र जो है वो धन भाव यानी सेकंड भाव के मालिक है, जो हमारी परिवार को दिखाता है, हमारा पर्सनल परिवार यानी कि हमारी पत्नी, हमारे बच्चे, वो परिवार नहीं जो हमारा माता पिता का है, भाई बहनों का है, वो चतुर्थ भाव है और ये हमारा पर्सनली परिवार होता है जो सेकंड हाउस है। अब इसके बाद नवम घर के मालिक है। नवम घर क्या है? उच्च शिक्षा का है, पिता का भी है और यहाँ पे हमारे को दिखाता है यात्राएं भी, ट्रांसफर भी। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि गुरु यहाँ पे हंस नाम का पंच महापुरुष योग बनाता है, तो हमारी सुख में वृद्धि करेगा, यानी कि हमारी जो धन है, जायदाद है, खास करके हमारा जो बैंक बैलेंस है उसमें भी वृद्धि करेगा, संतान के सुखों में भी वृद्धि करेगा, क्योंकि पारिवारिक वृद्धि को दिखाता है, सप्तम घर का मालिक है। तो यहाँ पे संतान सुख का अगर हम न कह के हम ये कहें कि पत्नी के सुखों में भी वृद्धि करेगा, यानी कि हमारा अगर शादी नहीं हुई है तो शादी के भी योग बनेंगे। संतान से संबंधित हम यहाँ पे ये इसलिए थोड़ा सा संशय कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे चतुर्थ भाव पांचवें का बारहवां है, तो इसके परिणामों को काटेगा वो। तो यहाँ पे संतान के योगों में इतना लाभ नहीं है जितना कि विवाह के योगों में लाभ है, और खास करके यहाँ पे सेकंड संतान के योगों में लाभ है। फर्स्ट संतान में दिक्कत है, सेकंड संतान में लाभ है। तो कन्या लगन के जातकों के लिए एक तरह से घर का, गाड़ी का ये भी योग बनता है, बैंक बैलेंस बनाने का योग बनता है, और काम के सिलसिले में, बिजनेस के सिलसिले में विदेश जाने का या फिर अपने घर से दूर जाने का योग बनता है, और या फिर धार्मिक यात्राएं करने का भी योग बनता है, क्योंकि नवा घर धार्मिक यात्राओं का भी है। शुक्र जो है और गुरु जो है वो इन धर्म से संबंधित जुड़ी हुई संस्थाओं को और मंदिरों को इनको भी दिखाते हैं। तो कन्या लगन के लिए लाभदायक परिणाम रहेंगे।
और इसके पश्चात हम बात करते हैं तुला लगन के जातकों के लिए। तुला लगन का जो मालिक है वो है शुक्र, और इसके लिए गुरु देवता जो हैं वो तीसरे घर यानी पराक्रम के, छोटे भाइयों के, यात्राओं के, छोटी यात्राओं के कारक हैं और कारक बनते हैं छठे घर नौकरी के लिए। और लग्नेश जो हैं वो यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि गुरु जो हैं वो तुला लगन के लिए अगर गोचर कर रहे हैं इसके तीसरे भाव में और शुक्र के ही नक्षत्र में, तो हमारे को लाभ है। अब उन लोगों को ज्यादा लाभ रहेगा जिन लोगों के शुक्र देवता योग कारक बैठे। जैसे इस जन्म कुंडली में शुक्र जो है वो यहाँ पे योग कारक केंद्र में बैठे हैं और चतुर्थ भाव में बैठे हैं तो योग कारक है। किसी लोगों के अगर छठे आठवें बारहवें घर में बैठे हैं तो योग कारक नहीं है, क्योंकि वहां पे क्या होगा कि तीसरे घर का संबंध छठे से और छठे का मान लीजिए आठवें से होता है, तो आपको यहाँ पे चाहे वो शिक्षा में रुचि हो या फिर कहीं कोई भी तरह का शारीरिक नुकसान हो या फिर कामकाज में नुकसान हो, ऐसे योग भी बन सकते हैं। तो उन्हीं लोगों का फायदा रहेगा जिनका जन्म कुंडली में शुक्र अच्छा विराजमान है, तो उन लोगों के लिए क्या है, यहाँ पे ट्रांसफर होने का योग आता है, उनका कम्युनिकेशन अच्छा हो जाएगा, ऐसी जगहों पे नौकरी लगने का योग आएगा। कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए जो है वो छोटी-छोटी यात्राओं से धन कमाने का भी योग आएगा, क्योंकि गुरु जो है वो छठे घर का भी मालिक है। छठा घर क्या अर्निंग है, तो यहाँ पे भी लाभ है। साथ में हम दलाली के सौदों में भी लाभ कर सकते हैं, क्योंकि तीसरा घर जो है वो दलाली का भी है, और तो यहाँ पे दलाली, छठा घर कमीशन, तो इन सब का लाभ है हमें। और शुक्र के नक्षत्र में शुक्र जो है वो लग्नेश है, तो लग्नेश के दिमाग में इस तरह की बातें जरूर आएगी और वो डालेगा, क्योंकि उसे अपना लाभ चाहिए, क्योंकि लग्नेश यहाँ पे अष्टम घर का भी मालिक है, तो अष्टम घर का मालिक है, इसलिए क्या है कि उसे अनएक्सपेक्टेड लाभ चाहिए इस गुरु के गोचर से, क्योंकि गुरु का गोचर जो है वो शुक्र के नक्षत्र में है, तो शुक्र का एजेंट है गुरु, तो अपने एजेंट को वो बहुत तेज दौड़ाएगा। ये तो हर कार्य का और हर कंपनी का एक रूल होता है कि अपने एजेंटों से ज्यादा से ज्यादा लाभ लेना। तो यहाँ पे इस तरह के लाभ हो सकते हैं, लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण है वो आपकी जन्म कुंडली में अच्छा होना, नहीं तो आपको बड़े भयानक साइड इफेक्ट मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आठवें घर का मालिक शुक्र है, तीसरे का ये गुरु हो गया और गुरु गोचर कर रहा है, छठे का मालिक गुरु है, और अगर बारहवें घर में या कोई अशुभ घर में बैठे हैं तो आपका फिर यहाँ पे नुकसान होना तय है। तो तुला लगन के लिए मिले जुले परिणाम है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं वृश्चिक लगन के लोगों के लिए। तो वृश्चिक जो लग्न है वो मंगल देवता का है, और ये मंगल देवता का जो लग्न है इसके अंदर गुरु जो है वो पंचमेश है, और गुरु का गोचर हो रहा है धन भाव में, यानी सेकंड भाव में। सेकंड भाव जो है वो सरकारी नौकरी के लिए भी एक योग कारक भाव है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि एक तो हमारे को सरकारी नौकरी के योग बनते हैं, दूसरा इस जन्म कुंडली के लिए शुक्र देवता जो है वो योग कारक नहीं है, वो सप्तम के मालिक है और बारहवें घर के मालिक है इन्वेस्टमेंट के। तो यहाँ पे जो लाभ की स्थिति यानी वृश्चिक लगन के लिए लाभ की स्थिति यहाँ पे सिर्फ एक ही बन सकती है, वो है विवाह के योग, क्योंकि सप्तम घर के मालिक है, बारहवें घर के मालिक है, बारहवां घर सैया सुख है, यानी कि हमें विवाह के बाद मिलने वाला जो लाभ है। और सेकंड हाउस जो है उसमें गुरु गोचर कर रहा है, तो ये हमारा कुटुंब है, परिवार में वृद्धि है। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि ये लाभ हो सकता है हमारे को यहाँ पे विवाह के लाभ और संतान प्राप्ति के लाभ, सिर्फ दो ही लाभ हो सकते हैं। व्यापारिक तौर पे हमें नुकसान का योग बनता है, क्योंकि पांचवां घर जब बारहवें से जुड़ेगा तो हमारे कंपटीटर बढ़ेंगे और हमें नुकसान होने के योग ज्यादा से ज्यादा रहेंगे। और इसके पश्चात हम बात करते हैं धनु लगन के जातकों के लिए। धनु जो लग्न है वो गुरु का ही है। गुरु यहाँ पे केंद्र में गोचर कर रहे हैं, तो एक तरह से राजयोग है, हंस नाम का पंच महापुरुष योग। और यहाँ पे जो गुरु है वो शुक्र के नक्षत्र में है, पूर्वाषाढ़ा। शुक्र इस जन्म कुंडली के अंदर छठे घर का मालिक है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि रोगों का, ऋण का और हमारे शत्रुओं का, और हमें नौकरी का भी कारक है। तो यहाँ पे जो शुक्र है वो एक तरह से इसके नुकसान तो है, लेकिन इसमें लाभ ये है कि नौकरी का योग बनाता है। गुरु अगर इस जन्म कुंडली में अच्छा है तो शुक्र को अपने आप अच्छा होना पड़ेगा, क्योंकि गुरु शुक्र का एजेंट है और गुरु जिस तरह के परिणाम देगा उसमें शुक्र के भी परिणाम देंगे, तो हमें लाभ मिलेगा ही मिलेगा। और साथ में शुक्र यहाँ पे एक योग कारक भाव यानी लाभ स्थान प्राप्ति, हमारी जो जितनी भी डिजायर है उन सब का कारक है, तो यहाँ पे लाभ देगा ही देगा। तो धनु लगन के लिए चाहे वो छठे घर रोगेश का कारक हो, लेकिन छठा घर नौकरी है, तो हमें को यहाँ पे नौकरी के योग बनाता है। साथ में हम ये कह सकते हैं कि हमारे जितने भी शत्रु हैं उनको समाप्त करने का या उनको जो है वो खत्म करने का योग बनाता है। हमारे को अगर कोई पुराना केस मुकदमा चल रहा है सरकार के द्वारा, क्योंकि गुरु जो है वो सरकार का भी कारक है सूर्य की तरह, तो अगर कोई ऐसा पुराना चल रहा है, क्योंकि गुरु न्याय का भी कारक है, जस्टिस का कारक है, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हमें उस तरह के केस मुकदमे में जीतने के योग बनते हैं, वहाँ पे हमें लाभ होने के भी योग बनते हैं, क्योंकि ये ग्यारहवें घर का मालिक है। तो यहाँ पे नौकरी से संबंधित और इस तरह के लाभ से संबंधित और हेल्थ से संबंधित भी लाभ मिलते हैं, क्योंकि लगन जो है वो कहीं ना कहीं जुड़ेगा चतुर्थ से, छठे से और ग्यारहवें से, तो हमें इस तरह के लाभ भी मिलेंगे। तो हम यह कह सकते हैं कि धनु लगन के जातकों के लिए भी एक बहुत अच्छा समय निकलेगा। और इसके पश्चात हम बात करते हैं मकर लगन के जातकों के लिए। मकर लगन के मालिक शनि देवता हैं। गुरु और शनि की कोई मित्रता नहीं है। गुरु इस जन्म कुंडली के अंदर तीसरे घर के मालिक है और यहाँ पे मालिक है बारहवें घर के। गुरु यहाँ पे एक अशुभ ग्रह है, शुभ नहीं है। शनि के साथ कोई मित्रता नहीं है, लेकिन गुरु जो है वो शुक्र के नक्षत्र में है। शुक्र और शनि की मित्रता है और यहाँ पे शुक्र जो है वो दो योग कारक भावों का मालिक है, यानी कि पंचम घर जो हमारा त्रिकोण का हिस्सा है और एक हमारा कर्म भाव दसम भाव जो हमारा कर्म है, तो इनके बिना कुछ भी नहीं हो सकता। तो शनि यहाँ पे गुरु से चाहे मित्रता नहीं रखे, लेकिन गुरु जो परिणाम देगा उसमें कहीं ना कहीं लाभ के योग होंगे। इसमें सबसे महत्वपूर्ण एक सरकारी नौकरी का योग जरूर बनता है।
उसके बाद हमारे को यहाँ पे बनता है कर्म को लाभ देने का। हम ये कह सकते हैं कि गुरु का यहाँ पे गोचर होना मकर लगन के लिए विदेश से जुड़ा हुआ या अपने क्षेत्र से, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर दिल्ली से है तो वो अपने शहर से बाहर से लोगों का काम करने में लाभ कमाएगा। जैसे मान लीजिए कोई दिल्ली का है तो वो पंजाब से, हरियाणा से, राजस्थान से ऐसे अपना माल दूर भेज के लाने के इनसे लाभ कमा सकता है। क्योंकि यहाँ पे क्या है कि गुरु बारहवें घर का मालिक है, यानी कि विदेश का कह सकते हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से। तो जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति अपने व्यवसाय को विदेश से ही जोड़े, क्योंकि एक राज्य की सीमाएं भी थोड़ा सा दूरी को तय करती है। तो यहाँ पे जातक जो है वो अपने राज्य के स्टेट से बाहर का काम करके भी लाभ कमा सकता है। ये एक योग बनते हैं। साथ में सरकारी नौकरी के भी योग बनते हैं, साथ में जातक को यहाँ पे संतान प्राप्ति के भी योग बनते हैं और इसके अलावा प्रेम प्रसंग में असफल होने के भी योग बनते हैं। यानी कि मकर लगन के जो जातक है, अगर उनका कोई प्रेम प्रसंग चल रहा है तो वहां पे वो खुद ही पीछे हट जाएंगे और वो अफेयर जो है वो फेल हो जाएगा, क्योंकि पांचवा घर और बारहवां घर, बारहवां घर डर है और पीछे हटना है, और पांचवा घर प्रेम है, तो यहाँ पे प्रेम में पीछे हटने का भी योग बनता है। तो यहाँ पे इस तरह की भी चीजें हो सकती है। और इसके पश्चात हम बात करते हैं कुंभ लगन के जातकों के लिए। कुंभ लगन का मालिक भी शनि है और गुरु देवता जो है यहाँ पे गोचर करेंगे आपके लाभ घर में, यानी कि ग्यारहवें घर में। गुरु का स्वयं का घर है और कुंभ लगन के जातकों के लिए, कुंभ लगन की कुंडली के लिए गुरु धन भाव के मालिक हैं और यहाँ पे लाभ घर के मालिक हैं। दो अच्छे घरों के मालिक हैं, चाहे उसकी शनि की मित्रता नहीं हो, लेकिन दो अच्छे घरों के मालिक हैं और जिस नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं वो भी योग कारक है। उनमें एक चतुर्थ भाव है जिसे हम सुख स्थान कहते हैं, एक हमारा यहाँ पे भाव है नवा भाग्य। तो हम ये कह सकते हैं कि गुरु का यहाँ पे गोचर होना पिता के लिए लाभदायक है, हमारी जायदाद प्रॉपर्टी के लिए लाभदायक है और हमें कहीं ना कहीं यहाँ पे लाभ मिलेंगे घर बनाने के। क्योंकि घर बनाने के इसलिए क्योंकि लग्नेश जो शनि है वो कारण कारक है कंस्ट्रक्शन का। साथ में शनि जो है वो ग्यारह बारहवें घर का भी मालिक है, बारहवां घर जो है वो खर्चे का कारक है, तो खर्चा भी कराएगा। तो घर बनाएंगे, गाड़ी लाएंगे तो इनमें खर्चा होगा, जिससे हमारा सुख बढ़ेगा, हमारा स्टेटस बढ़ेगा। क्योंकि स्टेटस बढ़ेगा, चतुर्थ भाव स्टेटस का सिंबल भी है दसवें घर की तरह, तो यहाँ पे ये भी लाभ मिलता है। साथ में हमारा धन यहाँ पे इंक्रीज करेगा गुरु, क्योंकि गुरु यहाँ पे गोचर कर रहा है और शुक्र के नक्षत्र में जो नवे घर भाग्य का मालिक है, तो यानी कि भाग्य में नए नए आयाम लाएगा। हमारा यहाँ पे स्थानांतरण हो सकता है और उनके द्वारा हमारा पद भी बढ़ सकता है और हमें यहाँ पे इस तरह के कई सारे लाभ मिलने के योग बनते हैं। और हम यहाँ पे एक चीज और भी कह सकते हैं कि यहाँ पे उच्च शिक्षा के लिए हम विदेश जाने के भी योग बनते हैं, क्योंकि गुरु जो है वो विदेश यात्राओं को दिखाता भी है।
पीएचडी या फिर हायर एजुकेशन के कोर्स को दिखाता है। साथ में गुरु यहाँ पे जिसके नक्षत्र में बैठा है वो कहीं ना कहीं मालिक है आपके नवम घर का, जो उच्च शिक्षा का है। चतुर्थ भाव वो भी शिक्षा का है और लग्नेश, लग्नेश यहाँ पे सपोर्ट करेगा इस गुरु को, तो लग्नेश जो है वो बारहवें घर का मालिक है, तो विदेश यात्रा के लिए अपने घर से दूर भी जाने का योग बनता है, क्योंकि चतुर्थ भाव जो है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट होगा, तो चतुर्थ भाव का कारक है अपना घर, तो घर छोड़ने का भी योग, योग बनता है। तो इस तरह के जातक को परिणाम मिल सकते हैं कुंभ लगन के लिए। अब बात कर लेते हैं हमारे यहाँ पे मीन लगन के जो जातक हैं, तो मीन लगन के जो जातक हैं उनके लिए गुरु का गोचर जो है वो होगा चतुर्थ भाव में, क्योंकि मीन लगन गुरु का ही है। यहाँ पे केंद्र के मालिक है, केंद्र में लगन को और दसवें घर को ले रखा है। यहाँ पे हंस नाम का पंच महापुरुष योग बनेगा और इस जन्म कुंडली के लिए शुक्र देवता जो है वो योग कारक नहीं है, वो तीसरे और आठवें घर के मालिक है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मीन लगन के जातकों के लिए अगर कोई व्यक्ति सरकारी नौकरी की कोशिश कर रहा है तो एक लाभ है, वहां पे कोई लग सकती है उसकी अगर अंतर्दशाएं महादशाएं सूर्य शनि की चल रही है और कहीं ना कहीं सूर्य और शनि योग कारक बैठे हैं, दूसरे छठे बारहवें या दसवें घर में बैठे हैं तो लाभ है, नहीं तो यहाँ पे जातक को व्यर्थ की परेशानियां ज्यादा है, क्योंकि तीसरा घर जो है व्यर्थ मेहनत का है, बिना मतलब के घूमने फिरने का। आठवां घर जो है हर तरह से नुकसान और पछतावा और कहीं ना कहीं हमारा फिजूल खर्ची होने का है, तो हम अपने व्यवसाय के लिए भी और अपने जो भी कार्य है उनको नुकसान पहुंचा लेंगे, क्योंकि यहाँ पे इस तरह के योग बनते हैं, क्योंकि गुरु पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में आ गया और शुक्र इस कुंडली के लिए एक अशुभ ग्रह है, क्योंकि वो तीसरे और आठवें घर का मालिक है। तो हम अगर आंकलन लगा के बैठे कि भाई मीन लगन के लिए गुरु बड़ा अच्छा परिणाम देगा, तो पहले अच्छा परिणाम दे सकता था जब तक वो मूला में था, या फिर जब वो सूर्य के नक्षत्र में आ जाएगा तब कोई वो अच्छा परिणाम दे दे, क्योंकि सूर्य यहाँ पे क्या होगा कि इस घर का मालिक है, छठे घर का, तो नौकरी से संबंधित लाभ हो सकता है, लेकिन अब नहीं देगा, क्योंकि अब क्या है वो शुक्र के नक्षत्र में चला गया। तो इस तरह से परिणामों का गोचर में आकलन किया जाता है। अब कहेंगे कि भाई गुरु का गोचर केंद्र में भी हो रहा है, दसवें में भी हो रहा है, मीन लगन है, लग्नेश है गुरु, फिर भी क्यों नहीं लाभ हो रहा, क्यों बिजनेस गर्त में जा रहा है? इसका कारण है कि वो शुक्र के नक्षत्र में है। तो आप अगर कोई उपाय करें तो वो शुक्र से संबंधित करें, जिससे कि आपको लाभ हो। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे मीन लगन के जातकों के लिए, व्यवसाय के लिए, कर्म के लिए कुछ न कुछ नेगेटिव अवसर ही बनेंगे और नुकसान के योग बनेंगे। तो इसलिए आप ध्यान रखें, शुक्र के कुछ उपाय करें और कामकाज को उस तरह से ध्यान से करें तो आपको लाभ रहेगा। आप जो है ऐसा कोई कार्य न करें कि आपका पैसा फंसे, क्योंकि तीसरा घर जो है वो अपनी प्रॉपर्टी का बारहवां है, तो अपने पैसे को फंसने का है। आठवां घर उसमें पछतावा, नुकसान और पेनल्टीज है, तो आप ध्यान दे के कार्य करें तो आपको लाभ होगा। ये था गुरु के नक्षत्र परिवर्तन का रिजल्ट सभी लग्नों के लिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।